गुड डे स्टूडेंट्स, इस video lecture के डिस्कशन का टॉपिक पेरोक्सिसोम्स के स्ट्रक्चर और Functions से संबंधित है। पेरोक्सिसोम्स के स्ट्रक्चर और फंक्शन से संबंधित इस video lecture को मैंने सुविधा की दृष्टि से और अध्ययन में कन्वीनियंस की दृष्टि से अच्छी प्रकार से समझने के लिए छह सब हेडिंग्स में डिवाइड किया है। जो पहला सब हेडिंग है वो पेरोक्सिसोम की खोज के इतिहास से संबंधित रहेगा। दूसरा जो सब हेडिंग है वो पेरोक्सिसोम्स की मॉर्फोलॉजी और स्ट्रक्चर से रिलेटेड है। नेक्स्ट सब हेडिंग पेरोक्सिसोम के ओरिजिन यानी उत्पत्ति से संबंधित है। उसके आगे का सब हेडिंग पेरोक्सिसोम में उपस्थित एंजाइम्स के प्रकार का रहेगा। उससे जो अगला सब हेडिंग है वो पेरोक्सिसोम के डिसफंक्शन से होने वाली जो डिजीजेज हैं उनसे संबंधित होगा। और अंतिम जो सब हेडिंग होगा वो पेरोक्सिसोम्स के फंक्शन से रिलेटेड रहेगा। पेरोक्सिसोम्स की खोज की जब हम बात करते हैं तो इसकी खोज का श्रेय लाइसोसोम्स के खोजकर्ता डी ड्यू, जो 1955 के अंदर जिन्होंने लाइसोसोम्स की खोज की थी, उन्हीं डी ड्यू ने 1969 के अंदर कोशिकाओं के अंदर पेरोक्सिसोम्स की उपस्थिति के बारे में जानकारी दी। डी ड्यू ने रेट की लीवर सेल्स के अंदर पेरोक्सिसोम्स को आइसोलेट किया और ये जो पेरोक्सिसोम्स हैं ये पेरोक्सिसोम्स माइक्रो बॉडीज फैमिली के एक मेंबर हैं, एक प्रकार के कोशिकांग हैं। तो कोशिकाओं में जो माइक्रो बॉडीज हैं, इन माइक्रो बॉडीज के बारे में जो पहली इनकी उपस्थिति की जानकारी है वो रोडिन के द्वारा 1954 के अंदर दी गई। और माइक्रोबॉडीज वो कोशिकांग हैं जो कि एकल झिल्ली के द्वारा, सिंगल मेम्ब्रेन के द्वारा कवर्ड होती है और जिनका डायामीटर यानी व्यास 0.15 माइक्रोमीटर से लेकर के 1.5 माइक्रोमीटर के मध्य में होता है। इस माइक्रोबॉडी फैमिली के अंदर पेरोक्सिसोम्स, ग्लाइऑक्सीसोम्स ग्लाइकोसोम्स एंड हाइड्रोजिनोसोम्स, ये सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर्स आती हैं। और पेरोक्सिसोम्स का जो डायमीटर है वो औसत 0.5 माइक्रोमीटर के आसपास होता है। इन संरचनाओं को पेरोक्सिसोम्स इसलिए कहा गया कि इन स्ट्रक्चर्स के अंदर कोशिकाओं के अंदर बनने वाले जो विषाक्त या विषैले पदार्थ हैं या अन्य सब्सटेंसेस जिनका डिग्रेडेशन किया जाना है, उन विषाक्त और विषैले या पॉइजनस हार्मफुल सब्सटेंसेस को इन कोशिकाओं के अंदर ऑक्सीजन के उपयोग से उनका ऑक्सीडेशन करके उनसे हाइड्रोजन पेरोक्साइड का फॉर्मेशन किया जाता है। और इन्हीं कोशिकाओं में चूंकि हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो बनता है वो अत्यंत हार्मफुल सब्सटेंस है, उसका भी तुरंत ही इमीडिएटली अपघटन किया जाना आवश्यक है। तो इन कोशिकाओं के अंदर, पेरोक्सिसोम्स के अंदर हाइड्रोजन पेरोक्साइड का अपघटन भी इमीडिएटली कर दिया जाता है, इसीलिए इन कोशिकाओं को पेरोक्सिसोम्स कहा जाता है। अर्थात इन कोशिकाओं के अंदर हाइड्रोजन पेरोक्साइड का फॉर्मेशन और अपघटन निरंतर चलता रहता है, कंटिन्यूअस चलता रहता है, और इस कारण से इन कोशिकाओं को पेरोक्सिसोम्स कहा जाता है। इन पेरोक्सिसोम्स की जब हम अभी स्ट्रक्चर की चर्चा कर रहे थे तो ये कोशिकांग जो है इनका साइज 0.5 माइक्रोमीटर के आसपास होता है, अप्रोक्सीमेटली 0.5 माइक्रोमीटर साइज के ये होते हैं। और इन पेरोक्सिसोम्स के अंदर एक सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर होती है, फॉस्फोलिपिड मेम्ब्रेन होती है, और इस फॉस्फोलिपिड मेम्ब्रेन के दोनों ओर प्रोटीन्स, जिसको कि अपन रॉबर्टसन की यूनिट मेम्ब्रेन के नाम से जानते हैं, वो उपस्थित होती है। और बीच में इनका मैट्रिक्स जो है वो एक सॉलिड कंसंट्रेटेड फॉर्म में सेंटर में उपस्थित होता है, जिसको कि क्रिस्टलाइन कोर के नाम से जानते हैं। और ये जो कोशिकांग हैं पेरोक्सिसोम्स, मोस्टली ये एनिमल सेल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, और एनिमल सेल्स के अंदर भी वो ऑर्गन्स जहां पर डिटॉक्सिफिकेशन का कार्य एक्टिवली परफॉर्म होता रहता है, वहां पर ये पेरोक्सिसोम्स अधिक संख्या में उपस्थित होते हैं। और ऐसे दो ऑर्गन्स, लीवर और किडनी, ये जो ऑर्गन्स हैं, यहाँ पर पेरोक्सिसोम्स के नंबर्स बहुत अधिक होते हैं। प्लांट्स के अंदर पेरोक्सिसोम्स जो मेसोफिल सेल्स हैं, उन मेसोफिल सेल्स के क्लोरोप्लास्ट के साथ एसोसिएटेड होते हैं मोस्टली। ये जो पेरोक्सिसोम्स हैं, इन पेरोक्सिसोम्स के अंदर अब जो इनके एंजाइम्स हैं, ये एंजाइम्स कोशिकाओं में पाए जाने वाले साइटोसोल्स में जो फ्री राइबोसोम्स हैं, उन फ्री राइबोसोम्स पर बनते हैं। तो ये एंजाइम्स या प्रोटीन्स अब इन पेरोक्सिसोम्स के अंदर किस प्रकार से इनका परिवहन किया जाता है या किस प्रकार से साइटोसोल के अंदर जो फ्रीली अवेलेबल राइबोसोम्स है उनके द्वारा जो प्रोटीन्स बनते हैं उन प्रोटीन्स को पेरोक्सिसोम तक लाया जाता है। तो एक इसका विशेष मैकेनिज्म है, उस मैकेनिज्म को हम यहाँ समझने की कोशिश करते हैं। तो जैसा हम सब जानते हैं, न्यूक्लियस के अंदर उपस्थित डीएनए के द्वारा मैसेंजर आरएनए का निर्माण होता है और इस प्रोसेस को ट्रांसक्रिप्शन के नाम से जानते हैं। जो ट्रांसक्राइब्ड मैसेंजर आरएनए है, अब ये साइटोसोल के अंदर आ जाता है ट्रेवल करके, और साइटोसोल के अंदर उपस्थित राइबोसोम्स जो फ्रीली राइबो फ्री राइबोसोम्स हैं साइटोसोल के अंदर उपस्थित हैं, उनके साथ जाकर के ये मैसेंजर आरएनए एसोसिएट होता है और यहां से इन प्रोटीन्स का निर्माण होता है जो कि पेरोक्सिसोम्स के अंदर ले जाए जाने हैं। ऐसे प्रोटीन्स जो पेरोक्सिसोम से रिलेटेड है, उससे रिलेटेड एंजाइम्स हैं, इन प्रोटीन्स को पेरोक्सिन्स कहते हैं। ये पेरोक्सिन प्रोटीन्स अब साइटोसोल के अंदर उपस्थित है, इनको यहां से पेरोक्सिसोम के अंदर ट्रांसपोर्ट किया जाना है। तो ये एक मैकेनिज्म के थ्रू ये प्रोटीन्स अब पेरोक्सिसोम के अंदर परिवहन किए जाएंगे। तो ये जो प्रोटीन यहां पर बने हैं पेरोक्सिन्स, इन पेरोक्सिन्स प्रोटीन्स के दो एंड्स होते हैं, एक इसका सी टर्मिनल एंड होता है, दूसरा इसका एन टर्मिनल एंड होता है। जो सी टर्मिनल एंड है, इस सी टर्मिनल एंड के ऊपर एक पीटीएस पेरोक्सिसोमल टारगेट सीक्वेंस, ये सीक्वेंस इस पर उपस्थित होती है और इस सीक्वेंस को बोलते हैं PTS one sequence, peroxisomal target sequence one. ये पेरोक्सिसोमल टारगेट सीक्वेंस वन जो है, it's a very conservative sequence. और दूसरी तरफ जो इसका एन टर्मिनस एंड है, इस पर नाइन अमीनो एसिड लॉन्ग एक चेन पाई जाती है और उसको पीटीएस टू बोलते हैं। ये पी टी एस वन और पी टी एस टू जो है ये यूनिक सिग्नल सीक्वेंसेस हैं जो कि इन प्रोटीन्स को Peroxisome के लिए टारगेट करती हैं। इन सीक्वेंसेस के द्वारा इन प्रोटीन्स को Peroxisome तक ले जाया जाता है। अब ये जो पी टी एस वन सीक्वेंस है, इस P T S one sequence पर एक पी टी एस आर, अ, रिसेप्टर्स जो है या जिनको पैक्स रिसेप्टर प्रोटीन्स कहते हैं, वो इसके साथ, अ, एसोसिएट होता है जुड़ करके। और ये जो पी टी एस, अ, रिसेप्टर्स हैं इनको पैक्स फाइव रिसेप्टर्स बोलते हैं। ये पैक्स फाइव रिसेप्टर्स इस, अ, प्रोटीन को जिसके ऊपर की यूनिक सिग्नल सीक्वेंस मौजूद है वो यहाँ से पेरोक्सिसोम्स की मेम्ब्रेन तक लेकर के जाता है। अब इस Peroxisome की मेम्ब्रेन के ऊपर एक डॉकिंग, अ, कॉम्प्लेक्स पाया जाता है जिसमें पैक्स थर्टीन, पैक्स फोर्टीन और पैक्स सेवनटीन चैनल्स उपस्थित होते हैं। इनकी सहायता से ये जो, अ, प्रोटीन है जिसके ऊपर की पी टी एस वन और P T S two sequences present है, इसको पेरोक्सिसोम्स के अंदर ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है। और इनका जो रिसेप्टर है, अब ये रिसेप्टर यहाँ से फ्री होकर के और एक रिंग कॉम्प्लेक्स है जिसके अंदर की पैक्स टेन, टू और ट्वेल्व उपस्थित होते हैं, इनके साथ आकर के अब ये जो पैक्स फाइव रिसेप्टर है, इस पैक्स फाइव रिसेप्टर को रीयूज किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, इसका यूबिक्विटेशन होता है। और अगर ये मोनो यूबिक्विटेशन होता है तो इसके द्वारा इस, अ, जो पैक्स, अ, फाइव रिसेप्टर्स है, इस पैक्स फाइव रिसेप्टर को, अ, पैक्स सिक्स और पैक्स वन, अ, प्रोटीन्स के द्वारा इसको रिसाइकिल के योग्य बना करके फिर से ये जो पीटीएस सीक्वेंस है इनके साथ जुड़ करके और इन प्रोटीन्स को कंटिन्यूअसली यहाँ पर लेकर के आता है। और अगर ये, अ, इसका मल्टी यूबिक्यूटेशन होता है तब फिर इसको डीजनरेशन के लिए Peroxisome मशीनरी के अंदर लाया जाता है, जहां पर इसको डीजनरेट कर दिया जाता है। इस प्रोसेस को एक बार फिर से हम समझते हैं। अ, डीएनए के द्वारा न्यूक्लियस में मैसेंजर आरएनए बनेंगे, मैसेंजर आरएनए साइटोसोल के अंदर, अ, ट्रांसपोर्ट किए जाएंगे। यहाँ पर राइबोसोम्स के साथ मिलकर के ये, अ, राइबोसोम से रिल-, अ, अ, Peroxisome से रिलेटेड प्रोटीन्स का निर्माण करेंगे। इसके सी टर्मिनल एंड पर पीटीएस वन सीक्वेंसेस होती है, जबकि एन टर्मिनल एंड पर पीटीएस टू सीक्वेंसेस प्रेजेंट होती है। ये पीटीएस, अ, जो वन सीक्वेंस है ये पैक्स फाइव एक, अ, रिसेप्टर है, अ, जिसको पीटीएस रिसेप्टर बोलते हैं। इसके साथ कॉम्प्लेक्स बना करके इस, अ, प्रोटीन को Peroxisome की मेम्ब्रेन तक लेकर के आएगा, जहां पर एक डॉकिंग कॉम्प्लेक्स है जिसमें पैक्स थर्टीन, फोर्टीन और सेवनटीन प्रोटीन्स प्रेजेंट है। इस चैनल के थ्रू इसको, अ, Peroxisome के जो, अ, मैट्रिक्स है उसमें ट्रांसपोर्ट कर दिया जाएगा और जो रिसेप्टर यहाँ पर पैक्स फाइव रिसेप्टर फ्री होगा इसको एक रिंग कॉम्प्लेक्स तक ले जाया जाएगा। रिंग कॉम्प्लेक्स इसको आइडेंटिफाई करेगा कि ये रीयूजेबल है या नहीं है। अगर ये रीयूजेबल है तो इसका मोनो यूबिक्विटेशन होने पर ये रीयूजेबल होता है और फिर इसको पैक्स वन और पैक्स सिक्स के द्वारा प्रोसेस करके और रीयूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट करके और फिर से इसको आ, काम में लेने लायक परिस्थिति में इसको आ, जो प्रोटीन्स बनते हैं निरंतर परोक्सिजोन परोक्सिन प्रोटीन्स उनके साथ ये एसोसिएट होता है। अगर इसका मल्टी यूबिक्विटेशन होता है ऐसी स्थिति में इसको डिकम्पोज करने के लिए पेरोक्सिसोम्स के अंदर ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है जिसको हमने देखा कि किस प्रकार से पेरोक्सिसोम के एंजाइम्स जो कि साइटोसोल में बनते हैं और उन एंजाइम्स को पेरोक्सिसोम के मैट्रिक्स के अंदर ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो ये इसका इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। इसके बाद हम लोग इसके ओरिजिन को समझने की कोशिश करते हैं। तो इसके लिए तीन कंसेप्ट जो है वो महत्वपूर्ण है। जो पहला कंसेप्ट है वो ये है कि पेरोक्सिसोम्स का ओरिजिन स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा होता है। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बडिंग के कारण से जो स्ट्रक्चर्स बनती छोटी वेसिकल्स वो पेरोक्सिसोम में डेवलप होती है, ऐसी एक अवधारणा है। दूसरा जो कंसेप्ट है वो मिक्स्ड कंसेप्ट के रूप में जाना जाता है और मिक्स्ड कंसेप्ट में यह कहा गया कि जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो पेरोक्सिसोम की मेम्ब्रेन का निर्माण करती हैं, जबकि उसके लिए जो आवश्यक एंजाइम और प्रोटीन्स हैं उन प्रोटीन्स का निर्माण साइटोसोल के अंदर उपस्थित मुक्त राइबोसोम के द्वारा होता है, जिसका ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म अभी कुछ समय पहले अपन ने देखा है। इस प्रकार से जो साइटोसोल है इसके अंदर जो फ्री राइबोसोम्स है वो उसके प्रोटीन का निर्माण करते हैं पेरोक्सिसोम्स के, और उसकी जो मेम्ब्रेन है उनका निर्माण जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है उसके द्वारा किया जाता है। ये दूसरा कंसेप्ट है। और जो तीसरा कंसेप्ट है वो ये कहता है कि पेरोक्सिसोम्स की उपस्थिति पूर्व उपस्थित पेरोक्सिसोम के विभाजन के द्वारा होती है। तो तीन प्रकार की इसकी उत्पत्ति के कंसेप्ट है। पहला कंसेप्ट स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बडिंग के द्वारा इनकी उत्पत्ति होना। दूसरा मिक्स्ड कंसेप्ट है जिसमें फ्री राइबोसोम जो कि साइटोसोल में उपस्थित है उनसे इनके एंजाइम्स का निर्माण और जो इनकी मेम्ब्रेन है उसका निर्माण रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा होना। और जो तीसरा जो इसकी उत्पत्ति की अवधारणा है वो आ, इनके प्री एग्जिस्टिंग जो पेरोक्सिसोम्स है उनके विभाजन के द्वारा नए पेरोक्सिसोम्स का निर्माण होना। अब ये जो पेरोक्सिसोम्स हैं इन पेरोक्सिसोम्स में जो डिटॉक्सिफिकेशन का कार्य है वो किया जाता है और इनको कोशिकाओं के डिटॉक्सिफिकेशन सेंटर या रिसाइकलिंग सेंटर के नाम से भी जाना जाता है। तो डिटॉक्सिफिकेशन और रिसाइकलिंग के लिए जो एंजाइम्स इन पेरोक्सिसोम्स के अंदर उपस्थित होते हैं उनके अंदर जो एंजाइम्स की संख्या है लगभग 50 के आसपास मानी गई है, परंतु जो महत्वपूर्ण एंजाइम है उनके नाम है glycolic acid oxidase, D amino oxidase, uric acid oxidase, L alpha hydroxy acid oxidase, catalase, carnitine acyl transferase, peroxidase, superoxide dismutase. ये कुछ महत्वपूर्ण एंजाइम है जो कि पेरोक्सिसोम्स के अंदर पाए जाते हैं। और पेरोक्सिसोम का जो मार्कर एंजाइम है ये हम सबको याद रखना चाहिए। जो मार्कर एंजाइम है पेरोक्सिसोम का उसका नाम है uric acid oxidase. Uric acid oxidase अगर किसी कोशिकांग में मिलता है, किसी माइक्रोबॉडी में मिलता है, इसका मतलब ये है कि वो माइक्रोबॉडी पेरोक्सिसोम है। ये इसका मार्कर एंजाइम है, ये सबको याद रखना चाहिए। अब ये जो पेरोक्सिसोम्स हैं, जैसा अभी अपन ने इसमें चर्चा की थी, इसमें कई सारे पैक्स प्रोटीन्स, जो पीटीएस प्रोटीन्स और इनके ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म से रिलेटेड पूरे डिस्कशन के बाद अगर इन जीन्स के अंदर इन इन प्रोटीन्स को बनाने वाले जीन्स में किसी प्रकार की म्यूटेशन हो जाते हैं तो जो पेरोक्सिसोम्स हैं उनमें फिर इन एंजाइम्स का परिवहन नहीं होगा, इन एंजाइम्स की उपस्थिति नहीं होगी। ऐसी स्थिति में कई प्रकार के बॉडी के अंदर कई प्रकार के डिजीजेज या डिसफंक्शंस हो सकते हैं या डिसफंक्शनल पेरोक्सिसोम्स के कारण से कई हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकती है। और इन हेल्थ प्रॉब्लम्स या इन सिंड्रोम्स जो इंपॉर्टेंट सिंड्रोम्स हैं उनमें एक सिंड्रोम का नाम है हिमलर सिंड्रोम, ये प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा जो सिंड्रोम है उसका नाम है जेल वेगर सिंड्रोम, जिसको सेरिब्रो हिपेटोरिनल सिंड्रोम के नाम से भी जाना जाता है। तीसरा जो डिजीज है उसको रेप्सम डिजीज के नाम से जानते हैं। और चौथी जो डिजीज डिसफंक्शनल पेरोक्सिसोम के कारण से हो सकती है उसका नाम है एड्रीनोल्यूकोडिस्ट्रोफी, जिसको एएलडी बोलते हैं। इस स्थिति में long chain fatty acids deposit होते रहते हैं कोशिकाओं में और आगे चल कर के ये नर्वस सिस्टम के लिए डेंजरस स्थिति पैदा करती है। अब जो पेरोक्सिसोम्स है, जो अंतिम जो डिस्कशन का टॉपिक है पेरोक्सिसोम्स के Functions को लेकर के, तो जो पहला महत्वपूर्ण फंक्शन है पेरोक्सिसोम का वो है generation and degradation of hydrogen peroxide. और इसी फंक्शन को हम इस प्रकार से समझ सकते हैं कि जो हार्मफुल सब्सटेंसेज है, जो डेंजरस सब्सटेंसेज है, जो विशाल जो विषाक्त और विषैले सब्सटेंसेज है जो कोशिकाओं में निरंतर बनते हैं, उन विषाक्त पदार्थों में जिसमें फैट, कार्बोहाइड्रेट या प्रोटीन्स हो सकते हैं, जिनमें फिनोल्स हो सकते हैं, अल्कोहल हो सकते हैं, फॉर्मिक एसिड हो सकते हैं, ऐसे विषाक्त सब्सटेंसेस में ये पेरोक्सिसोम्स इन ऑक्सीडेसिस एंजाइम की सहायता से इनको इनसे हाइड्रोजन पेरोक्साइड का फॉर्मेशन करते हैं और ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो बनता है ये अपने आप में फिर एक टॉक्सिक सब्सटेंस है। तो इस टॉक्सिक सबस्ट्रेट को फिर कैटालेस एंजाइम की सहायता से ये जो H two O two plus R dash H two, इससे आर डैश प्लस वाटर जो है ये फॉर्मेशन हो सकता है, या फिर सीधे ही हाइड्रोजन पेरोक्साइड को वाटर मॉलिक्यूल और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के अंदर कैटालेस एंजाइम के द्वारा ब्रेकडाउन किया जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि ये जो पेरोक्सिसोम्स हैं, they are really the detoxification centres of the cell और the recycling centre of the cell. और इससे बनने वाले फिर जो सिंपलर सब्सटेंसेज है इनको सेल के दूसरे ऑर्गेनल्स में भेजा जाता है, जहां पर उनका फिर से उनको यूज करते हुए उनको स्ट्रक्चरल रूप में या एनर्जी प्रोडक्शन के लिए काम में लिया जाता है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट फंक्शन है पेरोक्सिसोम्स का वो है beta oxidation of long chain fatty acids. तो हम सब जानते हैं जो फैटी एसिड्स हैं उनका जो बीटा ऑक्सीडेशन का प्रोसेस है जनरली ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर कंप्लीट होता है और उसके कारण से उसमें एटीपी फॉर्मेशन भी होता है। लेकिन जब ये फैटी एसिड्स जो है इनकी लंबाई 22 कार्बन से ज़्यादा होती है, जिनको लॉन्ग चेन फैटी एसिड्स कहते हैं, उनके लिए माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो एफिशिएंट सिस्टम उनके अंदर उपस्थित नहीं होता है। ऐसे सभी फैटी एसिड्स का बीटा ऑक्सीडेशन पेरोक्सिसोम्स के अंदर किया जाता है और उनसे को एंजाइम ए का निर्माण होता है। और ये जो को एंजाइम ए है, एसिटाइल कोएंजाइम ए, ये फिर माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर इसको भेजा जाता है, इसका परिवहन किया जाता है, जहां पर वहां उस एसिटाइल कोएंजाइम ए के द्वारा या कोएंजाइम ए के द्वारा एनर्जी का प्रोडक्शन होता है। और beta oxidation of long chain fatty acid का कंफर्मेशन पेरोक्सिसोम के अंदर एक एंजाइम की उपस्थिति से होता है और उस एंजाइम का नाम है carnitine acyl transferase enzyme. Carnitine acyl transferase enzyme की उपस्थिति यह सुनिश्चित करती है कि peroxisomes long chain fatty acids के बीटा ऑक्सीडेशन से संबंधित कोशिकांग हैं। इसके अतिरिक्त जो बीटा ऑक्सीडेशन से संबंधित महत्वपूर्ण एंजाइम जो कि पेरोक्सिसोम्स में पाए गए हैं उनमें है acyl coenzyme A oxidase, enyl coenzyme hydrolase, three hydroxy acyl coenzyme A और three keto acyl coenzyme thiolase. ये बीटा ऑक्सीडेशन से संबंधित एंजाइम पेरोक्सिसोम्स के अंदर उपस्थित होते हैं। तीसरा जो फंक्शन है सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज के द्वारा जो फ्री रेडिकल्स कोशिकाओं में बनते हैं उनको पेरोक्सिसोम्स में लाया जाता है और इन फ्री रेडिकल्स को पेरोक्सिसोम्स के द्वारा डिटॉक्सिफाई किया जाता है। तो एक महत्वपूर्ण कार्य पेरोक्सिसोम्स का सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज जिसको एसओडी एंजाइम बोलते हैं वो भी है। जो अगला महत्वपूर्ण कार्य है पेरोक्सिसोम्स का वो है फोटो रेस्पिरेशन, और ये प्लांट से रिलेटेड फंक्शन है। प्लांट्स के अंदर फोटोसिंथेसिस के दौरान रूबिस्को एंजाइम जो है अनेक बार ऑक्सीजन की उपस्थिति में कार्बोक्सिलेज की तरह बिहेव ना करके ऑक्सीजनेज की तरह बिहेव करता है और उससे ग्लाइकोलिक एसिड का निर्माण होता है। ये ग्लाइकोलिक एसिड पेरोक्सिसोम्स के अंदर परिवहन किया जाता है और वहां पर ग्लाइऑक्सिलेट जो ग्लाइऑक्सिलिक एसिड है उसका अपघटन किया जाता है और हाइड्रोजन परऑक्साइड का निर्माण होता है और उस दौरान वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है और ऑक्सीजन का उपयोग किया जाता है। तो प्रकाश की उपस्थिति में एक प्रकार से रेस्पिरेशन का प्रोसेस जो है वो यहाँ पर होता है और जो प्रकाश संश्लेषण है उसकी दर में गिरावट हो जाती है। ये सी थ्री प्लांट्स के अंदर पाया जाता है। तो इस प्रकार से प्रकाश की उपस्थिति में जो ऑक्सीजन का उपयोग हो रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड का प्रोडक्शन हो रहा है, इसको फोटो रेस्पिरेशन बोलते हैं। और ये फोटो रेस्पिरेशन पेरोक्सिसोम्स के अंदर ग्लाइकोलिक एसिड के ब्रेकडाउन के कारण से होता है और जिसके कारण से यहाँ पर हाइड्रोजन पेरोक्साइड बनता है और उस हाइड्रोजन पेरोक्साइड को फिर कैटलेस एंजाइम की सहायता से ब्रेकडाउन किया जाता है। नेक्स्ट इसका जो फंक्शन है प्लाज्मोलोजेंस का सिंथेसिस से संबंधित है, जो कि जो नर्व सेल्स है उनकी माइलिन शीथ के अंदर पाई जाने वाली फॉस्फोलिपिड्स होते हैं जिनको कि प्लाज्मेलोजेंस बोलते हैं, उनका निर्माण और सिंथेसिस भी पेरोक्सिसोम्स के द्वारा किया जाता है। एक और महत्वपूर्ण फंक्शन जो कि पेंटोस फॉस्फेट पाथवे से रिलेटेड एंजाइम्स भी पेरोक्सिसोम्स के अंदर रिपोर्ट किए गए हैं, तो ये माना जाता है कि पेंटोस फॉस्फेट पाथवे भी पेरोक्सिसोम्स के द्वारा पूर्ण किया जाता है। तो जो पेरोक्सिसोम के महत्वपूर्ण फंक्शन हैं एक बार फिर देखते हैं अपन। Generation and degradation of hydrogen peroxide, beta oxidation of long chain fatty acids and branch chain fatty acids, detoxification of free radicals by SOD, photorespiration, synthesis of plasmalogens and, uh, pentose phosphate pathway partly जो है ये पेरोक्सिसोम्स में कंप्लीट होता है। इसके साथ साथ यह भी माना जाता है कि कोलेस्ट्रॉल का सिंथेसिस भी, अ, कुछ लेवल तक पेरोक्सिसोम्स में कंप्लीट होता है। तो एक बार हम इस पूरे टॉपिक को क्विक रिव्यू करते हैं। हमने इस पेरोक्सिसोम से रिलेटेड टॉपिक को छह सब हेडिंग्स में डिवाइड किया है। तो जो पहला सब हेडिंग है वो, अ, इसकी खोज से संबंधित है और डी ड्यू ने 1969 के अंदर पेरोक्सिसोम्स को रेट की लीवर सेल से आइसोलेट किया था। ये माइक्रोबॉडी फैमिली के मेंबर हैं। इनका जो साइज है वो 0.5 माइक्रोमीटर तक हो सकता है। अ, इनके अंदर जो एंजाइम्स, अ, उपस्थित होते हैं ये एंजाइम्स साइटोसोल के अंदर उपस्थित फ्री राइबोसोम्स के द्वारा निर्मित होते हैं और वहाँ से इनको एक, अ, जो पीटीएस, अ, पेरोक्सिसोमल टारगेट सीक्वेंसेज और पैक्स जो कॉम्प्लेक्सेस होते हैं उनके द्वारा इनको पेरोक्सिसोम्स के अंदर लाया जाता है। और इनकी उत्पत्ति से संबंधित तीन अवधारणाएं हैं। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा एक मिक्स्ड कंसेप्ट है जिसमें अंदर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और, अ, जो, अ, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ साथ जो फ्री राइबोसोम्स है उनमें जो एंजाइम्स बनते हैं उन दोनों के द्वारा मिला करके पेरोक्सिसोम्स का निर्माण होता है। और तीसरी अवधारणा के अंदर हम ये देखते हैं कि राइबोसोम्स जो है, अ, पेरोक्सिसोम्स जो है वो प्री एग्जिस्टिंग पेरोक्सिसोम्स के द्वारा निर्मित होते हैं। जो एंजाइम्स इसमें प्रमुख रूप से पाए जाते हैं उनमें glycolic acid oxidase, D amino, oxidase, uric acid oxidase, L alpha hydroxy acid oxidase, catalase, carnitine acyl transferase, peroxidase, superoxide dismutase इत्यादि एंजाइम्स है। और इसमें एक मार्कर एंजाइम है जिसका नाम है यूरिक एसिड ऑक्सीडेज। पेरोक्सिसोम के डिसफंक्शंस के कारण से Hemerling syndrome, Zellweger syndrome, Refsum disease और एड्रीनोल्यूकोडिस्ट्रोफी प्रकार की बीमारियाँ हो सकती है। इसके जो Functions हैं उन Functions में generation and degradation of hydrogen peroxide, beta oxidation of long chain fatty acids, detoxification of free radicals, photorespiration, synthesis of plasmalogens, pentose phosphate pathway और कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस जो कि एक डिबेटेबल फंक्शन है, uh, uh, इसके बारे में भी कहा जाता है कि ये पेरोक्सिसोम्स का फंक्शन है। तो होपफुली ये video lecture आपको समझ आया होगा, आपने इसको बहुत पेशेंस से ध्यान से सुना है। Thank you so much.